हाई एग्रीबडी तोड़े वी आर गोईंग तो डिसकस अबाउट दा मंकी बाइट यानिके बंदर का कड़ देखिए इंडिया के अंदर इंडिया के अंदर यह सेकंड लाज़ेस्ट एनिमल बाइट होता है आफ्टर डॉग दूसरे नंबर पर जो है आपका मंकी बाइट क जब बंदर काटा है यानिके मंकी बाइट करता है तो क्या होता है तो देखिए सबसे पहली चीज़ तो यह कि जहां पर बाइट हुआ है जहां पर काटा है बंदर ने उस जगह पर विए आपका सीरियस वाउंड इंफेक्शन मिलेगा serious wound infection मिलता है और harpes B virus का infection भी फैल सकता है और rabies का infection भी फैल सकता है तो ये risk रहते है यानि कि कौन से risk है जब अपका bite करेगा monkey bite करेगा serious wound infection harpes B virus and rabies तो इनका risk जो है वो रहता है science and symptoms science and symptoms इसके कितने दिन में appear हो जाते है यानि कि कब दिखाई देने लगते हैं तो इसके science and symptoms जो है आपका कुछ दिनों बाद भी यानिके जिस तरह से dog bite में second day से इसी तरह से इसमें भी second day से या उसके थोड़ा बहुत बाद में से लेकर और आपका one year के बीच में कभी भी इसका infection जो हो आपका फैल सकता है और जो आपका wound बना है जो जखम बना है वो तो serious होई जाता है अगर आप ने उसका care नहीं किया तो infection इसका किस तरह से फैलता है अगर मा लिजे एक person से दूसरे person में एक इंसान infection हो गया तो दूसरे में किस तरह से जो है आपका spread होता है तो उसके अंदर जो है आपका direct contact with a leasin याणि कि person to person फैलेगा अगर वो बहुत जादे close contact में आता है उस leasin के जो जखम बना है जब वो बना है उसके संपर्क में कोई दूसरा person आता है या more severe infection हो गया है तो वो इंसान की drop rate याणिक रेस्टाइटी drop rate के जरीए बोलते वक्त, छीटते वक्त, खासते वक्त चीट वगरा दूसरे पर लग सकती है तो उस तरह से भी ये infection जो है spread हो सकता है या जो है bedding अगर एक दूसरे की share करें तो उस condition में भी infection फैलने का खत्रा रहता है तो जो है infection जो है वो आपका इस तरह से फैल सकता है sign and symptoms देखे sign and symptoms में सबसे पहली चीज़ तो जहां पर bite हुआ है तो वो जो wound है वो आपका serious infected होगा यहन्किए उस side पर serious infected wound जो है वो आपका appear हो जाता है और दूसरे अगर if harpes B virus का infection हुआ है तो उसका first indicating sign क्या है कि flu like flu like जो है वो आपका symptoms इंसान के अंदर appear हो जाते हैं और उसके बाद यानिकिए if harpes B virus infection आकर अगर harpes B virus का infection हो गया है तो उसमें first indication पहला indication क्या होगा flu like symptoms दिखाई देंगे उसमें, flu like symptoms दिखाई देंगे उसके बाद उसको fever chills यानिके बुखार और ठर्ड के साथ बुखार आता है और उसकी मांस्पेशियों के अंदर दर्द होता है, muscle act होता है बाद में इंसान जो हो आपका setting हो जाता है, ठकावा महसूस करता है और headache भी उस इंसान को देखने को मिलता है few days later, कुछ दिनों के बाद चिकन पॉक्स लाइक ब्लिस्टर्स एपियर उसकी बाड़ी के उपर जो है चिकन पॉक्स लाइक जो ब्लिस्टर्स एपियर हो जाएंगे जो बाद में, lesions में convert हो जाते है और उन lesions को हम herpetic skin lesions कहते है herpetic skin lesions उनको कहा जाता है यादि के progressive neurological impairment के बाद जो है, जिसके अंदर जो चीज़े उनकों सी चीज़ आउगी, यादि कैसे sign symptoms वहापर दिखाई देंगे तो वहाँ पर आपर dyspnea मिलेगा सांस लेने में patient को बहुत जादे प्रिशानी होने लगेगी lymph nodes जो होते हैं, वो swell हो जाते हैं, inflamed हो जाते हैं और lastly क्या होगा severe nerve damage of nervous system, nervous system की जो nerves हैं वो damage हो जाएगी और जो है आपका brain भी damage हो जाता है और lastly इंसान की death हो जाती है home remedy के तोरपर आप क्या कर सकते हैं यानि कि जब तक doctor available हो तो आपको सबसे पहला काम क्या करना है सबसे पहला काम करना है उस bite marks को जहां पर bite हुआ है उसको अच्छी तरह से तकरिवन 15 मिट तक उसको wash करना है या तो साबून के साथ swab के साथ या liquid detergent के साथ या आपका antiseptic swab कोई हो उसके जरिए या जो है आपका iodine solution अगर है तो उसके जरिए आप उसको अच्छी तरह से 15 मेट तक wash करिए continue tapping water पानी का टंकी का पानी जो उसको पर लगाता डालते रही है उसको wash करते ही है और 15 मेट तक आप इसको wash करिए तो इससे काफी हद तक उसका risk कम हो जाता है infection का risk जो है आपका कम हो जाता है treatment treatment में क्या है कि जितना जल्दी मुमकिन हो सके उतना जल्दी उसका immunization करवा दीजेगा सबसे पहले जब तक vaccine available हो तब तक आप उसको treatment का injection लगवा दीजेगा और उसके बाद जो है आपका जो anti-rabies vaccine है anti-rabies vaccine वो 24 hours के अंदर अंदर आप उसको लगवा दीजेगा और अगर 24 में भी नहीं हो तो 72 hours के अंदर यानके certainly निश्चित तोर पर जो है आप उस vaccine को patient को लगवा दीजेगा a series of 4 to 5 14 डे पर आप जो है vaccine लगवाईगा और इसके साथ एक injection जो है आपका human rabies immunoglobility HRIG के नाम से एक injection आएगा वो भी जो है इसके साथ जरूर लगवाना है इसके अलावा जो आप therapy कर सकते हैं वो आप fluid therapy जरूर कीजेए क्योंके monkey pox अगर appear होता है तो उसका वाही देख इलाज होता है आपका fluid therapy तो आप जो है fluid therapy उसपर इस्तमाल करेंगे और इसके साथ साथ जो है आपका oral कोई भी broad spectrum antibiotic oral broad spectrum antibiotic patient को दीजिए और जो है आपका aurally amoxicillin, clemeninate और IV में अगर देएं तो आपका ampicillin, salbactam वगरा जो है उसको patient को आप दे सकते है patient को अगर pain वगरा है तो analgesic आप उसको दे सकते है और अगर viral infection confirm हो गया है तो फिर जो है आपको long life जो है आपका antiviral drugs patient को देनी होंगी यानि कि जैसे acyclovir है 800 mg 5 times daily into seven days तो आप देंगे देंगे लेकिन lifelong आपको ये ड्रक्स देना होगा आपका हर्पी बी वाइरस अगर हो गया तो उसमें life threatening है मौत का खत्रा रहेगा ही तो सवाल एक और आता है कि अगर इस तरह की bite हो जाए infection हो जाए तो क्या patient को खाना चाहिए देखिए इसमें कोई किसी तरह का restriction नहीं है आप उसमें wedge भी non wedge भी जो चाहें वो आप खिला सकते हैं लेकिन vaccination जरूर करा ले तो ये था आज हमारा monkey bite इनके बंदर का काटना इसमें से अगर कोई सवाल आपके जहन में आ रहा है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो like, share, subscribe जरूर कीजिए thanks